आप देख रहे हैं UP BREAKING NEWS. जिले में आए दिन हो रही वाहन दुर्घटनाओं को देखकर जिले में जिला अधिकारी और पुलिस अधीक्षक के द्वारा हेलमेटों का वितरण किया जा रहा है। इसी के चलते झंडा दिवस के अवसर पर एसके कार बाजार और अधिवक्ता संघ की ओर से जिला अधिकारी और पुलिस अधीक्षक के द्वारा पत्रकारों और वकीलों को हेलमेटों का वितरण करवाया गया और साथ ही आने वाले विगत नगर निकाय के चुनाव के चलते सुरक्षा की दृष्टिकोण एक बैठक की गई, जो कि जिले के जिला अधिकारी और पुलिस अधीक्षक के साथ पड़ोसी देश नेपाल के सीडीओ के साथ की गई, जिससे कि भारत नेपाल सीमा के अंतर्गत हो हो सकने वाले अपराधों और होने वाले चुनावों के दौरान किसी भी प्रकार की कोई घटना न होने पाए। दरअसल जिले में आए दिन हो रही वाहन दुर्घटनाओं को देखकर जिले में जिला अधिकारी और पुलिस अधीक्षक के द्वारा हेलमेटों का वितरण किया जा रहा है। इसी के चलते झंडा दिवस के अवसर पर तहसील पलिया कला में एसके कार बाजार के मालिक सहवान खान उर्फ सीबू और अधिवक्ता संघ की ओर से पलिया तहसील सभागार में जिला अधिकारी आकाशदीप और पुलिस अधीक्षक डॉक्टर एस चन्नप्पा के द्वारा पत्रकारों और वकीलों को हेलमेटों का वितरण करवाया गया। और इस मौके पर जिला अधिकारी आकाशदीप और पुलिस अधीक्षक डॉक्टर एस चन्नप्पा ने हेलमेट वितरण करवाने में सहयोगियों की प्रशंसा की और साथ ही हेलमेट न लगाकर चलने वाले नुकसान और फायदों के बारे में बताया और साथ ही यातायात के नियमों के पालन करने की भी सभी पत्रकारों और अधिवक्ताओं से अपेक्षा की। उसके बाद जिले में होने वाले नगर निकाय चुनाव के साथ ही हमारे पड़ोसी देश नेपाल में भी चुनाव होने जा रहे हैं, जिसके चलते जिले के जिला अधिकारी आकाशदीप और पुलिस अधीक्षक डॉक्टर एस चन्नप्पा ने पड़ोसी देश नेपाल के सीडीओ के साथ मिलकर एसएसबी के कार्यालय पर एक बैठक की गई, जिसमें भारत नेपाल सीमा पर होने वाली आपराधिक मामलों पर और लगातार हो रही तस्करी, साथ ही दोनों देशों में होने वाले चुनाव में किसी भी प्रकार की कोई आपराधिक घटना न होने पाए। लखीमपुर खीरी से प्रशांत श्रीवास्तव की रिपोर्ट। ताज़ा खबरों के लिए सब्सक्राइब करें UP BREAKING NEWS.